नमस्कार, मैं उज्जवल कुमार UBB NEWS में आपका स्वागत करता हूं। आज हम आए हैं करमपुरा में, यहां पर लीगल सर्विस क्लिनिक का उद्घाटन हुआ है। हमारे साथ जुड़ गए हैं संदीप गुप्ता जी, सेक्रेटरी हैं DLSA के सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट के। सर, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे।
Thank you, thank you so much.
जी आ, सर, आज आप यहाँ पर आए हैं तो ये जो डिस्ट्रिक्ट आज यहाँ क्लिनिक यहाँ पर खुला है, इस विषय में हम आपसे जानना चाहेंगे।
देखिए, ये जो क्लिनिक है, लीगल सर्विसेज क्लिनिक, हमने श्रम विभाग में खोला है।
जी। जी।
ये ऐसे क्लिनिक खोले जा रहे हैं हर ज़िले में जहाँ पे श्रम कार्यालय हैं, वहाँ पर DLSA की तरफ से ये प्रयत्न है कि सब श्रम जो कार्यालय हैं वहाँ पर खुल जाएं।
जी।
तो आज ये चौथा क्लिनिक यहाँ पर खुल गया पश्चिमी ज़िला के श्रम कार्यालय में। तो इसका मकसद यही है कि यहाँ पर जो हमारे मजदूर भाई आते हैं, जो श्रमिक आते हैं, उनको कानूनी जागरूकता मिले, कानूनी जागरूकता पैदा हो उनके अंदर, उनको अपने अधिकारों के बारे में पता लगे, जो उनसे संबंधित स्कीम्स हैं, जो प्रावधान है उनके लिए अलग अलग कानूनों में, वो उनको पता लगे, जिससे वो अगर ज़रूरत पड़ती है तो उनको वो उपयोग कर सकें और सही अथॉरिटी में सही जगह जाकर अपनी एप्लीकेशन अर्जी दे सकें।
जी आ, सर, यहाँ पे सिर्फ श्रमिक को ही जो लाभ मिलेंगे या और भी जो अन्य लोग भी आ सकते हैं यहाँ पर?
देखिए, अन्य लोग की परिभाषा बहुत वाइड है।
जी।
हमारे सीनियर सिटीजन्स अलग होते हैं, हमारे बच्चों अलग होते हैं, एक कैटेगरी हो जाती है।
जी।
इसी तरीके से ये हमने बेसिकली यहाँ पर फोकस श्रमिक भाइयों पर ही रहेगा, क्योंकि ये श्रमिक कार्यालय है।
तो किन किन लोगों को सर यहाँ पे लाभ मिलेगा?
तो यहाँ पर वही लोग आते हैं जिनको अपने रोजगार से संबंधित कोई समस्या होती है, अपने एम्प्लॉयर से कोई शिकायत होती है, कोई अपनी सैलरी से रिलेटेड, कोई अपने वेजेस से रिलेटेड, कोई अपना प्रोविडेंट फंड से रिलेटेड, उनकी पचास तरीके की शिकायतें हैं। तो इस जगह पर श्रम कार्यालय जो बना हुआ है यहाँ पर, ये पश्चिमी ज़िला का, यहाँ पर आते ही वही हैं। तो यहाँ पर ऑफिस अगर लीगल एड क्लिनिक हमने खोला है तो उसका तो प्राइमरी फोकस यही है कि जो श्रम भाई हैं, श्रमिक भाई हैं हमारे, उनको सहायता मिले।
जी।
बाकी जो लोग हैं, जैसे कि आपने बोला कि बाकी उनके लिए हमारे जो दिल्ली विधिक सेवा प्राधिकरण के ऑफिसेज हैं वो खुले हुए हैं।
अन्य लोग जो हैं। जी।
हर ज़िले में जो कोर्ट है हमारी, जैसे दिल्ली में छः कोर्टें हैं, अदालतें हैं, रोहिणी, द्वारका, पटियाला हाउस, कड़कड़डूमा, साकेत, tishazari.
जी।
तो यहाँ पर DLSA, Delhi legal services authority, DLSA जिसको हम बोलते हैं, वहाँ ऑफिसेज खुले हुए हैं। तो वहाँ पर हमारे फ्रंट ऑफिस में एक वकील साहब बैठे रहते हैं दस से पाँच बजे तक वर्किंग डेज पर। तो वहाँ पर अगर कोई और भी है, कोई भी है, कोई बच्चा है, कोई बुजुर्ग है, कोई महिला है, गरीब है, कोई है कैटेगरी का आदमी, इंसान, वो जाकर वहाँ से कानूनी सलाह प्राप्त कर सकता है।
जी आ, तो सर अब हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि कोर्ट जाके ज़्यादा आसान होगा सलाह लेना या इस क्लिनिक में आकर?
देखिए, इस क्लिनिक में श्रमिकों के लिए तो हमने एक तरीके से, जैसे बोलते हैं ना, उनके द्वार पर ही जाकर एक सुविधा देने की कोशिश करी है। तो इस श्रमिकों को वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं है, वो यहाँ आकर अपनी समस्या का निवारण करवा सकते हैं। मतलब कि उनको जो भी लीगल गाइडेंस लेनी है, कोई उनको लॉ के बारे में जानना है, अपने अधिकार के बारे में जानना है, कोई स्कीम के बारे में जानना है, तो वो यहीं से प्राप्त कर सकते हैं, तो उससे उनको बहुत मदद मिलेगी।
जी। तो सर हम ये जानना चाहेंगे आसान कौन सा रहेगा, कोर्ट जाके या यहाँ पर ही?
देखिए, आसान आसान तो दोनों ही है, पर यह है कि प्रोसीजर वाइज तो दोनों जगह कोई प्रोसीजर कॉम्प्लिकेटेड नहीं है।
इन प्रोसीजर में, प्रोसीजर में। जी। जी।
वहाँ पर जाकर भी आप सीधा अपनी समस्या पूछ सकते हैं, बता सकते हैं और उसका हल पूछ सकते हैं। यहाँ पर भी फ़र्क सिर्फ इतना है कि जैसे श्रमिक भाई यहीं पर आ रहा है, अपना केस के लिए आ रहा है, लेबर कमिश्नर के साहब के ऑफिस में आ रहा है, वहाँ पर अपनी अर्जी दे रहा है, तो अगर हमने यहीं पर अपना कार्य खोल दिया तो उसको अलग से कोर्ट में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वो सेम डे सेम डे जब यहाँ पर आ रहा है अपनी और किसी प्रॉब्लम के साथ, वो यहाँ पर आकर लीगल गाइडेंस भी प्राप्त कर लेगा, तो उसको अलग से न्यायालय में जाकर DLSA के ऑफिस में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
जी। अ, सर हम आपसे जानना चाहेंगे जो लेबर है उसमें जागरूकता कैसे फैलाई जा सकती है?
देखिए, लेबर में जागरूकता, एक तो ये ऑफिस हो ही गया हमारा, यहाँ से वो प्राप्त कर सकते हैं।
जी।
दूसरा, समय समय पर हम जो हमारे DLSAs हैं, हम हर ज़िले में जैसे मैंने बोला खुले हुए हैं, तो हम समय समय पर कई प्रोग्राम करते रहते हैं। मजदूर भाइयों के बीच में जाकर कंस्ट्रक्शन साइट्स होती हैं, वहाँ पर 100, 200, 300, 400 मजदूर एक ही जगह पर काम कर रहे होते हैं, महिला पुरुष दोनों आ, आ, तरीके के लोग काम कर रहे होते हैं वहाँ पर। तो वहाँ पर जाकर भी हम उनके बीच में उनको बताते हैं लेबर कमिश्नर या डिप्टी लेबर कमिश्नर साहब के सहयोग से कि उनको उनके बारे में, अधिकारों के बारे में बताया जाए और क्या स्कीमें चल रही हैं। तो हम समय समय पर जाकर उनके लिए वो प्रोग्राम भी आयोजित करते रहते हैं। और ये लीगल एड क्लिनिक तो खुले ही हुए हैं परमानेंटली।
जी। अ, तो सर हम आपसे जानना चाहेंगे जो यहाँ पर आके रजिस्ट्रेशन कराता है अपना, उनको क्या आ, अपने जो उनकी शादी का खर्च है वो भी मिलेगा या उनके माता पिता को आके यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा तब उन्हें शादी का खर्च मिलेगा?
हाँ जी।
जैसे हम बात करें अगर लड़कियों की शादी की तो हम उस विषय में आपसे जानना चाहेंगे।
हम्म, देखिए, ये आपका बहुत वाजिब सवाल है।
जी।
इसका जवाब मैं इस तरीके से दूंगा कि देखिए, बहुत सारी स्कीम्स हैं, उन स्कीम्स का फ़ायदा ज़्यादातर तभी मिलता है जब कोई श्रम जो श्रमिक है हमारा भाई, वो अपने आप को पंजीकृत करा ले, मतलब रजिस्टर करा ले।
रजिस्टर करा।
अब उसके लिए उसके किसी घर वाले को भी साथ में रजिस्ट्रेशन कराने की ज़रूरत है या नहीं है, वो पर्टिकुलर स्कीम देखकर ही पता लग सकता है।
जी।
जो स्कीमें हैं, जैसे गर्भवती अगर कोई श्रमिक महिला है तो उसको बच्चे के लिए कितना मुआवजा मिल सकता है, बच्चा पैदा होने के लिए खर्चे के लिए क्या मुआवजा है, या कोई दुर्भाग्यवश दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है तो उसको कितना मुआवजा मिलेगा, या जैसे आपने बोला शादी है, उसको बच्चे की शादी करानी है, अपने बच्चे का एडमिशन कराना है किसी स्कूल में दाखिला, या खुद की करानी है, तो उसके लिए अलग अलग स्कीमें हैं, अलग अलग ईयरली और मंथली पैसे का जो स्कीम है, प्रावधान है जो गवर्नमेंट की, वो चेंज होती रहती है अलग अलग टाइम पे।
जी। करानी है बिल्कुल, या खुद की भी शादी करानी हो सर।
तो जो हमारा श्रमिक भाई है उसको कोई भी इसके बारे में जानकारी चाहिए तो श्रम कार्यालय में आके, जो हमारे हर श्रम कार्यालय में डिप्टी लेबर कमिश्नर्स बैठे होते हैं, असिस्टेंट लेबर कमिश्नर्स बैठे होते हैं, उन लेबर ऑफिसर्स होते हैं, उनके पास जाके वो जानकारी प्राप्त कर सकता है।
जी।
और उसके बाद कोई कानून के बारे में भी उसको जानना है जो बहुत तरीके के कानून हैं श्रमिक भाइयों के लिए, कॉन्ट्रैक्ट लेबर एक्ट हो गया, इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट्स एक्ट हो गया, ट्रेड यूनियंस एक्ट हो गया, या बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन वर्कर्स एक्ट हो गया, उसके बारे में कोई जानकारी चाहिए तो हमने जैसे आज यहाँ कार्यालय में आ, अपना लीगल एड क्लिनिक खोला है DLSA की तरफ से, यहाँ पर आकर वो हमारे वकील साहब से पूछ सकते हैं।
जी आ, सर, आने वाले समय में लेबर के हित के लिए और क्या करा जा सकता है?
देखिए, हित जो है उसकी परिभाषा कोई नहीं है, उसको मैं सिंपल शब्दों में बोलूंगा कि जागरूकता, अवेयरनेस और प्रोसीजर के बारे में पता होना चाहिए हमें, तो हम अपने अधिकारों का हनन होने से रोक सकते हैं और अधिकारों के लिए लड़ सकते हैं और अधिकारों के का उपयोग कर सकते हैं। अगर हमें पता ही नहीं है कि भाई ये स्कीम है हमारे लिए, या अगर मुझे काम करते हुए ये, हाँ जी, लेबर को पता ही नहीं है, तो ये पता होना बहुत ज़रूरी है।
क्योंकि जनरली ये देखा ही जाता है कि लेबर को पता ही नहीं है क्या करना है। जी।
पता होने के लिए हमने ये लीगल एड क्लिनिक्स खोलने की शुरुआत करी है कि हम लीगल एड क्लिनिक्स खोल रहे हैं DLSA की तरफ से जो खोल रहे हैं, दिल्ली राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण की तरफ से, तो वहाँ पर आकर मैसेज स्प्रेड करना ही बहुत ज़रूरी है। श्रमिकों को पता होना चाहिए कि उनके लिए लीगल एड क्लिनिक्स खुले हुए हैं, यहाँ पर आकर वो हर तरीके की गाइडेंस ले सकते हैं। वो गाइडेंस लेंगे तो अपना हित अपने आप आ, अपने हित के लिए काम कर सकते हैं वो।
जी।
फिर तो अथॉरिटीज़ बैठी हैं, अथॉरिटीज़ के पास आप जब जाएंगे ही नहीं, अगर आप घर पर ही रहेंगे और अपनी शिकायत को अपने अंदर ही लेकर बैठे रहेंगे मन में तो तो कुछ नहीं हो सकता है।
जी।
तो पॉइंट यही है, मकसद यही है, मुद्दा यही है कि वो यहाँ पर आएँ।
सर, क्योंकि देखने को मिलता है कहीं ना कहीं जो लेबर होती हैं आ, उनके जो एम्प्लॉयर होते हैं, जो उनके मालिक होते हैं, वो उनको कहीं ना कहीं उनको उनसे डर लगता है कि उनका कुछ वो उनका गलत उपयोग ना हो जाए या उनके पैसे नहीं देंगे। तो इस विषय में हम आपसे जानना चाहेंगे, इस विषय में आप कैसे उनकी मदद करेंगे?
हाँ जी, हाँ जी, तो बिल्कुल देखिए, कई मजदूर भाई हैं, कई शोषित अपने आप को फील करते हैं कि उनको किसी तरीके का जैसे ओवर टाइम नहीं मिला या ज़्यादा घंटे काम करा लिया, या कहीं बहुत ज़्यादा मजदूर काम कर रहे हैं तो वहाँ पे वॉशरूम की सुविधा नहीं है या पानी की सुविधा नहीं है, स्वच्छ पानी की, तो इस तरीके की हज़ारों समस्याएं हैं और इनके लिए सब प्रावधान कानून में दिए हुए हैं।
जी जी जी। वॉशरूम की सुविधा नहीं है,
फैक्ट्रीज एक्ट हो गया, बॉन्डेड लेबर एक्ट हो गया, चाइल्ड लेबर एक्ट हो गया, उन सब में सारी प्रावधान दिए हुए हैं कि कहाँ कहाँ पर क्या-क्या सुविधाएं मालिक को देनी पड़ेंगी अपने मजदूरों को।
देनी पड़ेगी।
तो ये सब चीज़ें के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है मजदूरों को। तो वो श्रमिक भाई जो हैं वो यहाँ लीगल एड क्लिनिक में आकर इन जानकारी को प्राप्त कर सकते हैं, और अगर ऐसी कोई फैसिलिटी नहीं है तो वो अपने मालिक को बोल सकते हैं, और अगर वहाँ पे नहीं सुनवाई होती तो वो उसकी अप्रोप्रिएट अथॉरिटी में जाके शिकायत कर सकते हैं।
जी जी। अ, सर, आने वाले समय में कितनी ज़रूरत है इस तरह के और क्लिनिक खोलने की?
देखिए, मैंने जैसे आपको बताया कि जितने ज़िले जहाँ पे श्रम कार्यालय हैं वहाँ पर तो ये क्लिनिक्स खुल ही रहे हैं।
जी। कितनी ज़रूरत है सर?
ज़रूरत तो है ही जी, तभी खुल रहे हैं, क्योंकि श्रमिक बहुत हैं, बहुत आबादी है हमारे दिल्ली में श्रमिक भाइयों की,
जी। जी।
इसीलिए उनकी समस्या भी होंगी। जब श्रमिक ज़्यादा होंगे तो प्रॉब्लम्स भी आ जाती हैं, वो अनिवार्य रूप से कहीं ना कहीं किसी ना किसी ना किसी को प्रॉब्लम्स होती हैं, तो ज़रूरत तो पूरी है, ये मैं बोलूँगा।
जी।
तो हम तो इसीलिए चाहते हैं कि लाभकारी सिद्ध हों ये जो हम लीगल एड क्लिनिक्स खोल रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा श्रमिक भाई इसका फ़ायदा उठाएं।
जी। जी। अ, सर, हमारा जो ये चैनल देख रहे हैं दर्शक, हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं, आप हमारे चैनल के माध्यम से अगर उनको कुछ कहना चाहेंगे तो क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, ये आपने जो अभी इतना अच्छा साक्षात्कार लिया, उसका मकसद यही है हमारा बार बार बोलने का कि एक मैसेज स्प्रेड हो, लोगों को पता लगे कि जो हमारे श्रमिक हैं उनके लिए डोर स्टेप पर आकर हमने कोशिश करी है कि उनकी प्रॉब्लम्स को सुनकर उनको सजेशन सही दी जाए, एडवाइस दी जाए, जिससे कि उनकी प्रॉब्लम का आगे निवारण हो सके।
जी।
तो ये मैसेज स्प्रेड होना बहुत ज़रूरी है, लोगों को पता लगना चाहिए कि जो हमारी इतनी बड़ी आबादी है स्पेशली दिल्ली में श्रमिक भाइयों की, उनके लिए ऐसी फोरम्स हैं जहां पर वो अपने आप को असहाय फील ना करें, हेल्पलेस फील ना करें।
जी। क्योंकि कहीं ना कहीं वो डरते हैं सर, कहीं ना कहीं डरते हैं वो, उनके दिल में डर रहता है कि उनका जो मालिक है उनको निकाल ना दे या कुछ उनके साथ गलत ना कर दे।
हाँ जी, बिल्कुल, वो निकाल ना दे, बिल्कुल। तो इसीलिए देखिए, इसीलिए हम बोलते हैं कि कानून प्रशासन आपके साथ है, आप अकेले नहीं हैं। इसीलिए जो हमारा दिल्ली विधिक राज्य सेवा प्राधिकरण है उसका मकसद भी यही है कि न्याय सबके लिए, किसी को अकेला फील ना हो, कोई अपने आप को असहाय, गरीब तबके का या कमज़ोर ना फील करे, उसके लिए प्रशासन और Delhi legal services authority available है, जितना उसकी होगी गाइडेंस और हेल्प की जाएगी।
जी, thank you sir so much.
Thank you.
तो ये थे हमारे साथ संदीप गुप्ता ji, secretary Delhi legal service authority central district. इनसे काफ़ी विषयों पे हमने बातें करी, इन्होंने हमारे साथ labourlaw के ऊपर भी बातें करी। इन्होंने बताया कि किस तरह से जो मजदूर हैं वो अपने कानूनी अधिकार जान सकते हैं यहाँ पर आके अपने आप को रजिस्टर करा के। कैमरामैन जगदीश उप्रेती के साथ मैं उज्जवल कुमार, UBB NEWS, करमपुरा।